हेलो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं infection movie के बारे में। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को इसकी एक्सप्लेनेशन पसंद आएगी और पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और वीडियो पे comment करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। दोस्तों, मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक वर्कर को दिखाया जाता है जो अपने कलीग से कुछ मांग रहा होता है, जिसके बाद जब वह वर्कर अपने घर पहुंचता है तो वो अपने साथ कुछ पिल्स लेकर आता है, जिन पिल्स को वो अपने दोस्त को दे देता है और उन पिल्स को लेने के लिए उसका दोस्त काफी ज्यादा परेशान दिखाई दे रहा था, लेकिन उन पिल्स को अपने अंदर इंजेक्ट करने के बाद वो आदमी पूरी तरह से रिलैक्स हो जाता है। ये देखकर वो वर्कर भी उन पिल्स को लेने की कोशिश करता है। फिर जब वो देखता है तो थोड़ी देर में उसका दोस्त बहुत ही अजीब तरीके से बिहेव करने लगता है और उसके देखते ही देखते उसके ऊपर अटैक कर देता है, जिसके बाद वो वर्कर वहां से बाहर निकल आता है। इसी के साथ सीन शिफ्ट होता है और हमें एडम नाम के एक आदमी को दिखाया जाता है जो कि एक डॉक्टर होता है और वह अपनी वाइफ के मरने के बाद अपने बेटे मिगुल को उसके ग्रैंड पेरेंट्स के पास कुछ दिनों के लिए भेज देता है। जिसके बाद हमें हॉस्पिटल का सीन दिखाया जाता है जहां पर उसी वर्कर को लाया जाता है जिसका कार से एक्सीडेंट हो गया था, पर इस दौरान वो बहुत ही ज्यादा अजीब बिहेव कर रहा था और जब एक नर्स उससे बात करने की कोशिश करती है तो उसका इन्फेक्टेड ब्लड उस नर्स को लग जाता है, जिसके बाद उस नर्स की भी तबीयत खराब होने लगती है। फिर हमें झलक दिखाई जाती है कि लोग ऐसे ही इन्फेक्टेड होकर अग्रेसिव बिहेव कर रहे हैं, जो कि काफी ज्यादा खतरनाक है। इसके बाद हम हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एक मीटिंग को देखते हैं जहां पर वो लोग एक हॉस्पिटल के डॉक्टर से बात कर रहे थे। तो डॉक्टर उन्हें बताता है कि पूरे हॉस्पिटल में लोग अग्रेसिव होकर एक दूसरे को काट रहे हैं, जिसकी वजह से हॉस्पिटल को क्वारंटाइन कर दिया गया है। जिसके बाद हम एडम को एक स्टोर में देखते हैं जहां पर एक लेडी भागती हुई दिखाई देती है, जिसके पीछे जब वो बाहर जाता है तो देखता है कि एक एम्बुलेंस का एक्सीडेंट हो गया है। तभी उस एम्बुलेंस में से एक इन्फेक्टेड आदमी बाहर निकलता है, जो बाहर आने के बाद लोगों पर अटैक कर देता है। ये देखकर डॉक्टर कुछ भी समझ नहीं पा रहा था, इसीलिए वो वहां से निकल जाता है। फिर जब एडम घर जा रहा होता है तो उसे रास्ते में अपना दोस्त जॉनी मिलता है, जिसकी वाइफ की तबीयत काफी ज्यादा खराब होती है क्योंकि किसी ने उसे काट लिया होता है। हालांकि एडम उसका इलाज करने की कोशिश करता है पर जॉनी की वाइफ बेहोश हो जाती है। ये देखकर एडम काफी परेशान होता है और इंटरनेट पर वह इस वायरस के बारे में चेक करने की कोशिश करता है तो उसे एक वीडियो क्लिप मिलती है जिसमें डॉक्टर ये बात बताते हैं कि सभी लोगों को अपने घर पर रहना चाहिए और अभी तक डॉक्टरों को इस फैलने वाले वायरस के बारे में कोई भी जानकारी नहीं मिली है। लोग इन्फेक्टेड होने की वजह से ज़ॉम्बी बन रहे हैं। क्योंकि जॉनी काफी ज्यादा परेशान था, इसलिए उसकी मदद के लिए उसके पड़ोसी वहां पहुंच जाते हैं। इसी दौरान जब एडम एना को चेक कर रहा होता है तो वह देखता है कि एना की आंखें बहुत ही ज्यादा खतरनाक दिखाई दे रही हैं। उसी समय उसे होश आ जाता है और वह अपने पड़ोसी को काट लेती है, जिससे सभी लोग एना को शांत करने की कोशिश करते हैं, लेकिन धक्का लगने की वजह से वह जमीन पर गिर गिरकर बेहोश हो जाती है। जिसके बाद उन सभी को रेडियो पर सुनाई देता है कि अगर किसी भी इंसान के इन्फेक्टेड होने के सिम्टम दिखाई देते हैं तो उसे अकेला छोड़कर पुलिस को कॉल करें। यह सब कुछ सुनने के बाद एडम अपने दोस्त कार्लोस को फोन करता है, जो कि एक डॉक्टर होता है। इस दौरान कार्लोस एडम को हेल्प के लिए अपने पास आने के लिए कहता है, लेकिन एडम ये बात बताता है कि मेरा बेटा मिगुल अपने ग्रैंड पेरेंट्स के पास है। जिस बात से कार्लोस ये बात कहता है कि उस टाउन में सब कुछ पूरी तरह से बर्बाद हो चुका है और हमें ऑर्डर मिले हैं कि जो भी इन्फेक्टेड हो उसे मार दो। यह सब कुछ जानकर जॉनी काफी ज्यादा परेशान हो जाता है, क्योंकि उसे लगता है कि उसकी वाइफ को भी मार दिया जाएगा। लेकिन उसके बावजूद एडम एना और जॉनी के साथ साथ अपने पड़ोसियों को भी ले जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें एंजल को दिखाया जाता है, जो बिगुल का ग्रैंडफादर होता है। वह अपने पड़ोसी रोबेटो के पास जाता है तो देखता है कि उसने खुद को गन से शूट करके मार लिया है, जिससे वह काफ़ी ज़्यादा डर जाता है और इस बारे में जाकर अपनी वाइफ को बताता है और अपनी वाइफ को घर में ही रहने के लिए कहकर वहां से चला जाता है। इसके बाद हम एडम को देखते हैं जो अपने बेटे को ढूंढने के लिए जा रहा होता है तो उसे रास्ते में कुछ पुलिस ऑफिसर्स मिलते हैं जो कि उन्हें इन्फेक्टेड समझकर वहीं रोक लेते हैं और उनकी गन की आवाज़ सुनकर वहां पर बहुत सारे ज़ॉम्बीज आकर अटैक कर देते हैं। फिर जब पुलिस ऑफिसर ज़ॉम्बी को शूट करने लगते हैं तो देखते ही देखते जॉनी की वाइफ भी उन पर अटैक करने की कोशिश करती है, जिससे वह भी मारी जाती है और इस दौरान एडम के पड़ोसी भी बहुत ही बेरहमी से मारे जाते हैं। लेकिन एडम जॉनी के साथ किसी तरह से बचकर वहां से निकल जाता है। उसी तरफ हमें उसी वर्कर को दिखाया जाता है जिसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई होती है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की डॉक्टर उसे इस कंडीशन में देखकर काफ़ी हैरान होती है। नेक्स्ट सीन में हम लुइस नाम के एक लड़के को देखते हैं जिसके घर में ज़ॉम्बी अटैक कर देते हैं तो वह भागते हुए सड़क पर पहुंचता है जहां उसे जॉनी और एडम मिलते हैं जो उसकी मदद करने के लिए उसे अपनी गाड़ी में बिठा लेते हैं। फिर एडम उससे पूछता है कि क्या उन्होंने तुम्हें काटा, लेकिन इस बात के लिए लुइस साफ इनकार कर देता है। जिसके बाद जब वह लोग आगे बढ़ने लगते हैं तो उनकी गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो जाता है, इसलिए वह पैदल ही आगे बढ़ने लगते हैं। और जब वो लोग एक पेट्रोल पंप पर पहुंचते हैं जहां पर कुछ ज़ॉम्बीज उन पर अटैक कर देते हैं, जिससे बचकर वह भागने लगते हैं तो एक आदमी उन्हें बचा लेता है और उन सभी को अपने घर में रुकने के लिए कहता है। पर एडम ये बात कहता है कि मैं यहाँ नहीं रुक सकता क्योंकि मुझे अपने बेटे को ढूंढना है। जिसके बाद अगले दिन जब एडम सोकर उठता है तो रूम से बाहर आता है, लेकिन एक ज़ॉम्बी उस पर अटैक करने की कोशिश करता है पर वह दरवाज़ा बंद करके किसी तरह से दूसरे रास्ते से बाहर निकल जाता है। लेकिन जब वह भागने की कोशिश करता है तो सारे ज़ॉम्बीज उसका पीछा करने लगते हैं। हालांकि वह एक एक करके उन सबका सामना कर रहा होता है, तभी वहां एक लड़की आकर ज़ॉम्बी को शूट कर देती है जो घर के ओनर की बेटी होती है। फिर जब वो लोग बाहर आते हैं तो उन्हें घर के ओनर मिलता है जो ये बात बताता है कि उसकी सारी गोलियां खत्म हो चुकी है और जॉनी एक रूम में फंसा हुआ है, साथ ही साथ दूसरे रूम में एक छोटा बच्चा भी फंसा हुआ है जिसे हमें बचाना होगा। इसलिए एडम और घर के ओनर उन्हें बचाने के लिए रूम की तरफ बढ़ते हैं। हालांकि उन पर ज़ॉम्बीज अटैक कर देते हैं, लेकिन वो दोनों अपनी जान बचाकर रूम में पहुंच जाते हैं। यहाँ पहुंचने के बाद एडम को पता चलता है कि लुइस का पैर टूट गया है। इधर वह ओनर भी बच्चे को बचाकर बाहर आता है, लेकिन ज़ॉम्बीज उसका पीछा करने लगते हैं, जिससे वह वापस से उसी रूम में चला जाता है। फिर वह ज़ॉम्बी भी उसी रूम में पहुंच जाता है।
ये देखकर उसकी वाइफ उसे बचाने के लिए रूम की तरफ बढ़ती है, लेकिन ज़ॉम्बी उस पर भी अटैक कर देता है।
ये सब देखकर ओनर की बेटी बहुत ज़्यादा डर जाती है और भागकर अपने घर में जाती है। और जब वह बाहर आती है तो ज़ॉम्बीज उसे काट लेते हैं। इस वजह से एडम उसे वहीं पर छोड़कर अपने दोस्तों के साथ वहां से निकल जाता है। दूसरी तरफ हमें टीना की झलक दिखाई जाती है, जिसके पास उसका हस्बैंड पहुंचता है और ये बात कहता है, तुम किसी के लिए दरवाजा मत खोलना। साथ ही साथ ये बात भी बताता है कि मैं भी इन्फेक्टेड हो चुका हूँ। जिसके बाद हम देखते हैं कि एडम और उसके दोस्त रास्ता भटकने की वजह से एक जगह पर रुक जाते हैं और वहाँ उन्हें लगता है कि वो शायद एक सेफ जगह पर हैं। इसीलिए एडम गाड़ी के बाहर आकर आसपास चेक करता है, तभी वहाँ पर ज़ॉम्बीज आकर उन पर अटैक कर देते हैं। और क्योंकि लुइस का पैर टूटा हुआ था इसलिए वह गाड़ी से बाहर नहीं निकल पाता और ज़ॉम्बीज उस पर अटैक करके उसे इन्फेक्टेड कर देते हैं। हालांकि ज़ॉम्बीज एडम और जॉनी का भी पीछा करने लगते हैं, लेकिन वह भागते हुए क्वारंटाइन एरिया में पहुंचते हैं, जहां पर आर्मी ज़ॉम्बीज पर अटैक करके उन्हें बचा लेती है। फिर एडम बताता है कि मुझे यहाँ डॉक्टर कार्लोस ने बुलाया है। फिर एडम कार्लोस से मिलता है तो वो उससे वैक्सीन बनाने के लिए मदद मांगता है, पर एडम ये बात कहता है कि मैं यहाँ नहीं रुक सकता क्योंकि मुझे अपने बेटे मिगुल को ढूंढना है। हालांकि डॉक्टर कार्लोस उसे समझाने की कोशिश करता है कि बाहर जाना बहुत ही खतरनाक है, लेकिन एडम उसकी एक बात नहीं सुनता। जिसके बाद एडम डॉक्टर लूसी से मिलता है तो उन दोनों को रिसर्च के दौरान पता चलता है कि यह वायरस रेबिस की तरह ही है, लेकिन इसके मॉलिक्यूल्स उससे काफी ज्यादा खतरनाक है। ये बात जानकर एडम काफी हैरान होता है और यही वजह थी कि वो लोग बहुत ही ज्यादा अग्रेसिव हो रहे हैं और उन्हें पता चल जाता है कि ये वायरस डिस्मॉर्फिन नाम के एक ड्रग से फैला था। तभी क्वारंटाइन एरिया पर ज़ॉम्बीज अटैक कर देते हैं। हालांकि सोल्जर्स उन्हें रोकने की कोशिश करते हैं, लेकिन ज़ॉम्बीज ज्यादा होने की वजह से वह इस चीज में नाकाम रहते हैं। इसलिए आर्मी का हेड अपनी टीम के साथ डॉक्टर और बाकी लोगों को लेकर वहां से निकल जाता है। फिर वहां से निकलने के बाद कैप्टन और डॉक्टर कार्लोस में बहस हो जाती है तो एडम उन्हें समझाता है और कहता है कि आप लोग लैब में जाकर वैक्सीन पर काम करो और उनके साथ अपने दोस्त जॉनी को भी भेज देता है। जिसके बाद एडम अपने बेटे मिगुल को ढूंढने के लिए निकल जाता है। नेक्स्ट सीन में हम कैप्टन और जॉनी को देखते हैं जो डॉक्टर्स के साथ भाग रहे होते हैं। तभी ज़ॉम्बीज उन पर अटैक करने के लिए उनकी तरफ बढ़ने लगते हैं। हालांकि कैप्टन उन्हें बचाने की कोशिश करता है, इसलिए वह खुद ज़ॉम्बीज की चपेट में आ जाता है। और इससे पहले कि जॉनी लैब तक पहुंच पाता, ज़ॉम्बीज डॉक्टर कार्लोस पर भी अटैक कर देते हैं, जिससे वह भी वहीं पर बेरहमी से मारा जाता है। हालांकि जॉनी और लूसी सही सलामत लैब में पहुंच जाते हैं। दूसरी तरफ हम एडम को देखते हैं जो कि किसी तरह से ज़ॉम्बीज से बचते हुए अपने इन-लॉज के घर पहुंचता है। तो वहां वह देखता है कि एंजल इन्फेक्टेड हालत में घर के अंदर मौजूद होता है। यह हमें पता चलता है कि टीना ने एंजल की बात ना मानकर दरवाज़ा खोल दिया था और एंजल की कंडीशन देखकर एडम बहुत ज़्यादा दुखी होता है, ना चाहते हुए भी उसे शूट कर देता है। जब वह दरवाज़ा खोल के घर के अंदर पहुंचता है तो टीना भी उसे मरी हुई मिलती है। इससे उसे लगता है कि शायद उसका बेटा भी मर चुका है, पर जब वह रूम में पहुंचता है तो वहां उसका बेटा सो रहा होता है, जिसकी हालत काफ़ी खराब होती है क्योंकि उसे भी ज़ॉम्बी ने काट लिया था। लेकिन पूरा एक दिन बीतने के बाद भी उसमें किसी तरह के कोई बदलाव नहीं हुए थे। फिर एडम उसे अपने साथ वहां से ले जाता है, लेकिन तभी रास्ते में कुछ लोग उन पर अटैक करके उसे शूट कर देते हैं, लेकिन जॉनी उसे बचा लेता है। फिर जब एडम की आंख खुलती है तो उसे पता चलता है कि सब कुछ ठीक हो चुका है और मिगुल भी अब बिल्कुल ठीक है। तो एडम को डॉक्टर लूसी ये बात बताती है कि हमने मिगुल के ब्लड सैंपल से वैक्सीन बना ली है और अब सब कुछ ठीक है। जिसके बाद एडम अपने बेटे के साथ वहां से निकल जाता है। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि जो वायरस फैला था वो बच्चों पर असर नहीं कर रहा था, इस वजह से ही मिगुल के ब्लड सैंपल से वैक्सीन तैयार की गई थी। और इसी के साथ ये मूवी यहाँ खत्म हो जाती है। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आप लोगों को इसकी एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी और पसंद आए चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, वीडियो को शेयर करना और वीडियो पे कमेंट्स करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। And thanks for coming and watching.